श्योपुर में आज बीजेपी से बगावत कर महावीर सुमन ने वार्ड पंद्रह से निर्दलीय लड़ने का फैसला लिया है। महावीर सुमन बीजेपी में नगर मंडल उपाध्यक्ष के पद पर रहकर पार्टी की सेवा कर रहे थे, लेकिन पार्टी ने उनको टिकट ना देते हुए किसी और को टिकट देने को लेकर आज महावीर सुमन ने पार्टी से इस्तीफा देकर पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ने का फैसला लिया, जिससे उनके समर्थकों में काफी उत्साह देखने को मिला। महावीर सुमन का कहना है कि जब मेरे वार्ड की जनता मेरे साथ है तो मैं पीछे नहीं हटूंगा और ना ही किसी पार्टी में जाऊंगा, मैं निर्दलीय चुनाव लड़ूंगा।
अभी आपने जो रैली निकाली ये किस संबंध में निकाली, कैसे, क्या मतलब क्या मामला हो गया, क्या है पूरा?
सर, मैं भाजपा में बीस बाईस साल से कार्यकर्ता हूँ और मैंने सक्रिय से कार्यकर्ता का काम किया है और जो भी विपदा आई है वार्ड के अंदर उसके लिए मैं आधी रात को भी वार्डवासियों के लिए तैयार रहता था। तो आज तक मुझे ये आश्वासन दे दिया गया था कि आपका टिकट हो चुका है। अब जैसे ही टिकट की नौबत आई तो उस टाइम पे टिकट कटने के बाद में मैं बाज़ार आया। बाज़ार आते ही मेरी समाज वालों ने मुझसे बोला कि यह क्या हुआ है, तो मैंने बोला कि जो भी हुआ जो ठीक है, मैं निर्दलीय नहीं लड़ूंगा। उसके बाद में फिर मैं घर आके सो गया था। सोने के बाद में कम से कम सौ डेढ़ सौ लेडीज़ और आदमी वगैरह घर आए। घर आते ही उनने मेरे को जगाया। जगाने के बाद में वो कहने लगे, महावीर भाई क्या हुआ? तो मैंने बोल दिया, मैंने कहा टिकट राम प्रसाद वैष्णव का हो चुका है और मेरा टिकट कट गया है। तो उनका ये बोलना था कि आप निर्दलीय लड़ो, तो मैंने उनसे हाथ जोड़कर मना कर दिया। मना करने के बाद में उनने बोला कि हम हम हम, हम आपके साथ हैं। तो मैंने उनसे ये बोला चलो ठीक है, मैं निर्दलीय लड़ लूँगा आपके कहने से, लेकिन कहीं कहीं मुझे कोई परेशानी आई, कोई दिक्कत आई तो तो उनने कह दी कि हम आधी रात को भी आपके साथ रहेंगे, आप हमें जब भी आवाज़ दोगे हम तैयार रहेंगे। तो उसके बाद में फिर मैंने कहा ठीक है, मैं तैयार होता हूँ, चलो अपन वार्ड में घूम लेते हैं। तो वार्ड में घूमने से पहले उनने मेरे से बोला कि आप पार्टी से पहले तो इस्तीफ़ा दो, इस्तीफ़ा देने के बाद में हम तुम्हारे साथ रहेंगे। तो मैंने जो वार्ड वासियों ने मेरे से कहा उस उनके आधार पर मैंने पार्टी को इस्तीफ़ा दिया। और जो मेरा पार्टी में, मैं अभी भाजपा में पिछड़ा वर्ग मोर्चा में जिला उपाध्यक्ष हूँ, मेरे यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है, पहले मैंने उसको पोता, उसके बाद में मैंने नगर मंडल में कार्य समिति सदस्य हूँ दुबोलिया जी पे फ़ोन लगाया और उनसे बोला कि मुझे पार्टी पार्टी को मैंने इस्तीफ़ा दे दिया, जो भी मेरा पद है मुझे उससे हटा दिया जाए। हमारे भाजपा के पिछड़ा वर्ग मोर्चा के जिला अध्यक्ष राजू जी सुमन है, उनको मैंने बोला, मैंने कहा मैं पार्टी से इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, जो मेरा पिछड़ा वर्ग मोर्चा का जो जिला उपाध्यक्ष का पद है उससे मेरे को हटा दिया जाए। ये मेरी बात।
तो अभी आप यहाँ वार्ड पंद्रह से जो टिकट मांग रहे हो, कौन के लिए मांग रहे हो?
वो हमारी भाभी जी के लिए मांग रहा था। मतलब पार्टी के जितने भी लीडर थे उनको ये पता था कि राजस्थान की जाति यहाँ मान्य नहीं रहेगी, पर जब तक इनने मीटिंगें ली, अभी चार दिन पहले भी मीटिंगें ली, कोई कार्यकर्ता को ये सूचित नहीं किया इनने कि राजस्थान की जाति यहाँ मान्य नहीं होगी और आप राजस्थान की जो भी कैंडिडेट है वो तैयारी ना करें।